हरियाणा के मुख्यमंत्री Manohar Lal Khattar इन दिनों जन संवाद कार्यक्रम कर रहे हैं, लेकिन आए दिन संवाद के दौरान कोई न कोई हंगामा देखने को भी मिल रहा है। ऐसा ही एक मामला Mahendragarh में देखने को मिला, जहां शुक्रवार को जनसंवाद कार्यक्रम के दौरान गुस्साए ग्रामीणों ने मुख्यमंत्री खट्टर को घेर लिया। जानकारी के अनुसार Manohar Lal Khattar करीब चार घंटे तक एक घर में फंसे रहे और बंधक बने रहे। इस बीच उनके खिलाफ लगातार नारेबाजी भी होती रही। इतना ही नहीं, सीएम के समर्थन में आए विधायक और मंत्रियों को भी जनता के गुस्से का सामना करना पड़ा। इसके पहले भी मुख्यमंत्री खट्टर के जनसंवाद कार्यक्रम से कुछ ऐसी ही तस्वीरें वायरल हुई थी, जिसके लिए इन्हें आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा था। एक महिला इन्हें बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे को याद दिलाते हुए उनके पैरों में अपना दुपट्टा फेंकते हुए कहते हुए दिखाई दे रही थी कि महिलाओं का सम्मान आप नहीं कर सकते तो ये रहा भारतीय महिला का दुपट्टा आपके पैरों में। एक अन्य वीडियो में मुख्यमंत्री खट्टर के जनसंवाद कार्यक्रम से वायरल हुआ था वीडियो, जिसमें एक महिला उनको अपनी शिकायत सुनाने आई थी, लेकिन मुख्यमंत्री खट्टर फटकार कर उसे विपक्षियों का एजेंट बताते हुए बैठा देते हैं। लेकिन आज वैसा ही वाकया उनके जनसंवाद कार्यक्रम से आया है, जब ग्रामीणों ने उन्हें लगभग चार घंटे तक एक घर में बंधक बनाकर रख लिया था और उनके खिलाफ नारेबाजी भी की है। आपको बता दें, Manohar Lal Khattar तीन दिवसीय जनसंवाद के लिए Mahendragarh में गए थे और शुक्रवार को इसका आखिरी दिन था। आखिरी दिन का कार्यक्रम सीमहा गांव में रखा गया था। इस बीच लोगों ने इस गांव को उप तहसील बनाने की मांग की। सीएम खट्टर ने जनता की मांग मानी और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सीमहा को उप तहसील बनाने का ऐलान किया, जिसके बाद खट्टर को गांव दोगड़ा में रात्रि विश्राम करना था। वहीं दोगड़ा गांव के लोगों को पता चला कि सीएम ने सीमहा को उप तहसील बनाने का ऐलान कर दिया है, तो दोगड़ा गांव के लोग गुस्से में आ गए। सीएम जैसे ही दोगड़ा पहुंचे तो वहां स्वागत के बजाय उनके खिलाफ रात में नारेबाजी शुरू हो गई। लोगों ने उस घर को घेर लिया जहां सीएम रुके हुए थे। पुलिस ने बहुत समझाने बुझाने की कोशिश की, लेकिन लोगों की नारेबाजी लगातार जारी रही। मामला शांत होते देख अटेली विधायक सीताराम भी पहुंचे और लोगों को मनाने की कोशिश की, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा।